तो ओके तो भाई wwe वालों का पूरा रेसलमेनिया का प्लान ही रिवील हो चुका है। तो आज मैं आपको वीडियो में बताऊंगा उस प्लान के बारे में। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आरजे और आप देख रहे हो RJ wrestling fans. हाँ दोस्तों, अगर आप भी हो सच्चे सनातनी तो सारे के सारे लोग कमेंट सेक्शन में जय श्री राम जय श्री राम का नारा लगा दो और सारे के सारे लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए और सब्सक्राइब ठोक दीजिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं कल के smackdown के बारे में। wwe वालों ने तो कुछ रिवील नहीं किया है, बस उन्होंने अपना पोस्टर रिवील किया है जिसके अंदर हमको Randy Orton, the Rock, Cody Rhodes, Roman Reigns और सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस जैसे बड़े-बड़े दिग्गज खिलाड़ी दिखाई दे रहे हैं। यानी कि कल के मंडे नाइट रॉ, सॉरी कल का smackdown बहुत ही कमाल का होने वाला है। आगे बात करते हैं तो नाइट वन के ऊपर बहुत ही कमाल का मैच होने वाला है, क्योंकि wwe वालों ने कंफर्म कर दिया है, यानी कि आप कंफर्म ही समझो Seth Rollins, Cody Rhodes versus the Rock और roman reigns का टैग टीम मैच। इनका मैच वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप और अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए भी होने वाला है, लेकिन ये टैग टीम मैच भी हमको देखने को मिलने वाला है नाइट वन के ऊपर। अगर ये मैच हो रहा है तो मुझे लगता है कि ये डेफिनेटली मेन इवेंट करेगा नाइट वन को, और नाइट टू के ऊपर हमको roman reigns और कोडी रोड्स का मैच देखने को मिलेगा, जिसके अंदर कोडी रोड्स शायद से आपको चैंपियन भी देखने को मिल सकते हैं अनडिस्प्यूटेड। इस चार्ट के अंदर आपको पता लग गया होगा कि लगातार कोडी रोड्स तीन smackdown के अंदर अवेलेबल होने वाले हैं। और दोस्तों आप लोग खुश होने वाले हो क्योंकि लगातार इस smackdown के शो के अंदर roman reigns और the rock भी आने वाले हैं और ये तीनों खिलाड़ी क्या कुछ खिचड़ी पकाएंगे वो तो हमको आगे पता लगने ही वाली है। साथ ही साथ आठ मार्च की smackdown के ऊपर world heavyweight champion Seth Rollins भी आपको दिखाई देने वाले हैं roman reigns और कोडी रोड्स की इस खिचड़ी के अंदर। और देखते हैं कि रेसलमेनिया के अंदर ये चारों के चारों खिलाड़ी क्या बवाल और तहलका मचाते हैं। दोस्तों बहुत सैड न्यूज़ है कि कल के smackdown के अंदर कोडी रोड्स अकेले आने वाले हैं और पूरी की पूरी ब्लड लाइन कल smackdown के ऊपर उनके ऊपर टूटने वाले हैं। शायद से कोडी रोड्स कल मार खाने वाले हैं और नेक्स्ट smackdown के अंदर Seth Rollins बचाने आएंगे कोडी रोड्स को, वो साथ निभाएंगे कोडी रोड्स का और ब्लड लाइन की ऐसी की तैसी लगा देंगे वो। नेक्स्ट हम बात करते हैं केविन ओवंस के बारे में। तो एक बच्चे ने केविन ओवंस के बोला था कि तू एलिमिनेशन चेंबर के अंदर चौक स्लैम लगाना, और उन्होंने उस ख्वाहिश को पूरा भी किया जब उन्होंने एलए नाइट को खतरनाक चौक स्लैम लगाया और उस बच्चे की ख्वाहिश भी पूरी की। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉल हेमन के बारे में। तो रिसेंट टाइम में पॉल हेमन ने अपने ट्विटर के अकाउंट के ऊपर फोटो डाली है जिसके अंदर हमको ये दोनों भी खिलाड़ी एनिमेट दिखाई दे रहे हैं। नोटिस करने वाली बात यह है कि roman reigns के पास पुराने वाली wwe चैंपियनशिप दिखाई दे रही है। लगता है कि फ्यूचर के अंदर wwe वाले अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप को रिटायर करके पुराने वाली wwe चैंपियनशिप को वापस ला सकते हैं, क्योंकि वो चैंपियनशिप साठ सालों से wwe के अंदर चलती आ रही है। क्या आप भी पुरानी wwe चैंपियनशिप को देखना पसंद करोगे? तो सारे के सारे लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं best in the world CM Punk के बारे में। तो wwe वालों ने रेसलमेनिया के आखिरी मंडे नाइट रॉ के शो के अंदर CM Punk को अवेलेबल किया है, यानी कि वहां पर वो होने वाले हैं और शायद से wwe वाले रेसलमेनिया के लिए CM Punk को होस्ट भी बना सकते हैं और शायद से वो वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप मैच के अंदर स्पेशल गेस्ट रेफरी का भी रोल प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों, क्या आपको लगता है कि CM Punk, Seth Rollins और ड्रू मैकेंटायर के मैच के अंदर स्पेशल गेस्ट रेफरी आएंगे या फिर गोस्ट बनेंगे? उसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। तो दोस्तों नेक्स्ट एंड फाइनल अपडेट जुड़ी है roman reigns और कोडी रोड्स के मैच के रिगार्डिंग। क्या इस बार वाकई में कोडी रोड्स हरा देंगे roman reigns को और बन जाएंगे न्यू अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियन? तो मुझे विश्वास है हाँ, इस मैच के अंदर कोडी रोड्स बुरी तरीके से हरा देंगे roman reigns को और वो बन जाएंगे न्यू अनडिस्प्यूटेड चैंपियन, क्योंकि जिन भी सुपरस्टारों ने लगातार दो बार रॉयल रंबल जीता है उन्होंने रेसलमेनिया के अंदर अपनी स्टोरी को फिनिश किया है और इस बार अमेरिकन नाइटमेयर कोडी रोड्स की बारी है। तो दोस्तों ये वीडियो बस यही तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए SUBSCRIBE.